विक्रम चाहता है कि हरिश्चंद्रगढ़ की यात्रा पर बेताल उसके साथ चले। यात्रा के दौरान उन्हें कई पड़ावों को पार करना है। बेताल इस शर्त पर विक्रम के साथ यात्रा में शामिल होने के लिए तैयार हो जाता है कि वह उससे हर पड़ाव पर एक पहेली पूछेगा। यदि विक्रम प्रश्नों के सही उत्तर देने में विफल रहता है तो बेताल उड़ जाएगा और विक्रम को उसे फिर से पकड़ना होगा, अन्यथा वह विक्रम के साथ यात्रा जारी रखेगा। आइए देखें कि पहली पहेली क्या है। पहली पहेली, रंगीन मोज़ा। कल्पना कीजिए कि चिंकी नाम की एक लड़की है। उसका कमरा हमेशा अस्त व्यस्त रहता है। एक दिन जब वह स्कूल के लिए तैयार हो रही थी कि अचानक बिजली चली जाती है। वह पहनने के लिए मोजे की एक जोड़ी खोजना चाहती है। उसकी दराज में दस लाल मोजे और दस नीले मोजे हैं, लेकिन सभी मिले हुए हैं। बीस के बीस मोजे उनके रंग के अलावा बिल्कुल समान हैं। चिंकी को कुछ दिखाई नहीं दे रहा है क्योंकि उसका कमरा पूरी तरह से अंधेरे में है और वह पहनने के लिए मोजे का एक जोड़ा निकालना चाहती है। अब बेताल विक्रम से पूछता है कि यह सुनिश्चित करने के लिए कि उसके पास एक जोड़ी मोजे हैं जो एक ही रंग के हैं, चिंकी को दराज से बाहर निकालने के लिए मोजों की सबसे छोटी संख्या क्या होनी चाहिए? विक्रम सोचने लगता है और फिर जल्दी से उत्तर देता है, बारह। बेताल ने विक्रम से पूछा कि वह उस उत्तर पर कैसे पहुंचा। विक्रम समझाता है कि मान लें कि वह जो पहला मोजा चुनती है वह लाल रंग का होता है। अब उसे उस मोजे से मिलान करने के लिए एक और लाल मोजे की आवश्यकता है, परंतु उसके द्वारा चुना गया अगला मोजा नीला हो सकता है। चलिए कल्पना करें कि चिंकी द्वारा निकाले गए सभी मोजे नीले निकलते हैं और वह ऐसा तब तक करती रहती है जब तक सभी नीले मोजे दराज से बाहर नहीं निकल जाते। अब वह जो अगला मोजा निकालती है वह लाल होना चाहिए। क्योंकि दराज में दस नीले मोजे थे और वह पहले लाल मोजे के बाद दस नीले मोजे हटा देती है। इसके बाद वह अगला मोजा लाल रंग का निकालेगी। इस तरह इस पहेली का उत्तर बारह होना चाहिए।
<laughs> बेताल जोर से हंस पड़ा कि उसका उत्तर गलत है। बेताल ने कहा, मैंने सिर्फ इतना कहा था कि उसे एक जोड़ी मोजे ढूंढने हैं। मैंने यह नहीं कहा था कि जोड़ी किसी एक रंग की होनी चाहिए। चलिए मान ले यदि पहले दो मोजों का रंग मेल नहीं खाता है तो तीसरा निश्चित रूप से अन्य दो में से एक से मेल खाएगा। इसलिए सही उत्तर है तीन मोजे। बेताल हंसता हुआ उड़ जाता है, विक्रम को यह सोचता हुआ छोड़कर कि उसने पहेली के बारे में इस तरह क्यों नहीं सोचा।